हेलो हाय नमस्कार, this is Tushar and welcome to Spectre Strength. दोस्तों आज हम बात करेंगे multivitamin के ऊपर। multivitamin के कंपोजिशन में विटामिन तो होते ही है, जैसे कि water soluble vitamins, fat soluble vitamins, उसके साथ ही ट्रेस एलिमेंट्स यानी कि मिनरल्स और अल्ट्रा ट्रेस मिनरल्स भी होते हैं जिनकी ज़रूरत बहुत ही कम क्वांटिटी में होती है बॉडी को। अब multivitamin और मिनरल के सप्लीमेंट्स की ज़रूरत किन लोगों को पड़ती है? तो इसकी ज़रूरत उन लोगों को पड़ती है जिनकी डाइट में multivitamin और मिनरल से भरपूर फूड कम है, या फिर जो अपने मील स्किप करते रहते हैं, प्रॉपर डाइट नहीं लेते, उन लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। या फिर उन लोगों को जिनको थ्रू आउट द डे बहुत ज़्यादा इंटेंस काम करना पड़ता है मेंटली या फिर फिजिकली, किसी भी तरीके से हो सकता है, और जो अपने डाइट पे उतना ध्यान नहीं दे पाते, या फिर जो वर्कआउट करते हैं बहुत हाई इंटेंसिटी पे, एथलीट हैं, उन लोगों को विटामिन और मिनरल्स की ज़रूरत थोड़ी सी ज़्यादा होती है एक सेडेंट्री पर्सन के मुकाबले, तो उन लोगों को भी ज़रूरत पड़ सकती है, ज़रूरी नहीं है। तो क्या multivitamin और मल्टी मिनरल सप्लीमेंट काम करता है? तो दोस्तों इस पे कई सारी स्टडीज़ हो चुकी है। एक स्टडी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलियन स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट ने एक स्टडी करी थी जिसमें उन्होंने यंग एथलीट्स को लिया था, नेशनल लेवल एथलीट्स को, उनको सात से आठ महीने तक सप्लीमेंट पे ऑन एंड ऑफ रखा था। मतलब कुछ महीने तक उनको सप्लीमेंट दिए, कुछ महीने तक उनके सप्लीमेंट्स बंद कर दिए, ऐसे साइकिल कर करके उन्होंने देखा। तो जब फाइनली स्टडी का रिजल्ट आया तो साइंटिस्ट ने ये देखा कि उस सप्लीमेंट से उन एथलीट्स की बॉडी कंपोजिशन के ऊपर या फिर परफॉर्मेंस के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ा है। और कुछ जो रिसर्चेस है वो ऐसी भी है जिनमें फ़र्क पड़ते हुए हमको दिखा है, बहुत ही मार्जिनल फ़र्क ज़रूर पड़ा है। तो इसके ऊपर रिजल्ट्स जो है थोड़े से कॉन्ट्राडिक्टरी है, लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर देखी गई है सब में कॉमन कि अगर एथलीट की डाइट जो है वेल बैलेंस्ड है तो उसको multivitamin की उतनी ज़रूरत नहीं है। तो हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि multivitamin मिनरल काम ज़रूर करता है, लेकिन वो कंडीशनल है। अगर आपकी डाइट में multivitamin और मिनरल से भरपूर नेचुरल फूड्स नहीं है उस केस में आपको लेने चाहिए, लेकिन बेटर यह है कि आप आपकी डाइट सही कर लें तो आपको सप्लीमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। तो अगर आपको कोई भी ये कहता है कि multivitamin मिनरल सप्लीमेंट की ज़रूरत है तो ऐसा नहीं है, वो गलत है। आपको आपकी डाइट पहले सही करनी है, अगर नहीं कर पा रहे हैं उस केस में आप सप्लीमेंट्स पे जाइए। तो अब कौन से multivitamin minerals के सप्लीमेंट्स लें? तो बेटर तो यही रहेगा कि आप जो नेचुरल एक्सट्रैक्ट से बने हैं उन सप्लीमेंट्स को कंज्यूम करें, जैसे कि सुपर ग्रीन्स आते हैं, ऑप्टी ग्रीन्स एक्सट्रैक्ट आते हैं। मतलब इनमें क्या करते हैं कि जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं उनको जूस बना के, जूस करके, उसको जूस को सुखा के पाउडर बना के कैप्सूल्स में पैक करते हैं। तो मेनली सब्जियां ही हैं जिनका पाउडर बना रहे हैं, सब्जियों का ही एक्सट्रैक्ट आपको ड्राई फॉर्म में कैप्सूल में मिल रहा है। इसके अलावा इसी तरीके से फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के एक्सट्रैक्ट आते हैं, उसके कैप्सूल्स आते हैं, पिल्स आते हैं, उसको पाउडर फॉर्म में करके, तो उसको भी आप कंज्यूम कर सकते हैं। तो ये बेटर चॉइस है, लेकिन ये थोड़े से कॉस्टली आते हैं। अगर आप ये अफोर्ड नहीं कर सकते उस केस में आप जाइए सिंथेटिक वर्जन पे, जो कि कॉमनली अवेलेबल है केमिस्ट की दुकान पे, सुप्राडिन, बेकाडेक्सामिन, जिंकोविट वगैरह, ये है थोड़े से सस्ते वाले हैं। तो दोस्तों बेस्ट ऑप्शन तो यही है कि आप आपकी डाइट सही कर लें। अगर डाइट सही नहीं कर पा रहे उस केस में आप जाइए नेचुरल सप्लीमेंट्स पे। नेचुरल सप्लीमेंट्स भी आप नहीं ले पा रहे हैं, नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, उस केस में आप सिंथेटिक वर्जन पे जाइए। तो सिंथेटिक वर्जन सबसे लीस्ट प्रायोरिटी है, क्योंकि है तो एंड में केमिकल ही, लंबे समय तक लेना थोड़ा सा रिकमेंडेड नहीं है। अब इसके रिस्क क्या क्या है? तो इसके रिस्क एज सच कुछ नहीं है। कई लोग कहते हैं कि एडिक्टिव है, एडिक्शन हो जाता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका कोई एडिक्शन नहीं होता है किसी भी फॉर्म में। हालांकि एक्सेसिवनेस बहुत ही रेयर देखी जाती है, यूजुअली डेफिशिएंसी ही कॉमन है, एक्सेसिवनेस इतनी देखी नहीं जाती है। तो आप कंज्यूम कर सकते हैं, आप चाहें तो उसको साइकिल भी कर लें, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छह महीने तक लें, एक आध महीने का ब्रेक दे दें, फिर वापस कंटिन्यू कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मल्टीविटामिन और मिनरल के जो सप्लीमेंट होते हैं वो उन चंद सप्लीमेंट्स में से हैं जो एक्चुअली काम करते हैं, लेकिन फिर भी ये मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल के सप्लीमेंट जो है कंडीशनल है, ज़रूरी नहीं है, नेसेसरी नहीं है, कंडीशनल है। तो दोस्तों आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी इस टॉपिक के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। और साथ ही आपको कोई क्वेश्चन हो, सजेशन हो, कमेंट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करिए। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए सेफ रहिए, स्ट्रॉन्ग रहिए। This is Tushar signing off.